मेरे प्यारे देश्वासियों, इस कोरोना कालखन में स्वच्छता के विशे में मुझे जितनी बाते करनी चाहिए थी, लगता है शायद उसमें कुछ कमी आ गई थी, मुझे भी लगता है कि स्वच्छता के अभियान को हमें रत्ती भर भी ओजल नहीं होने देना है, राष्ट निर्मान के लिए सब का प्रयास, कैसे सब का विकास करता है, इसके उधारन हमें प्रेणा भी देते हैं, और कुछ करने के लिए एक नई उर्जा भर देते हैं, नया विश्वास भर देते हैं, हमारे संकल्प में जान भूंक देते हैं, हम ये भली बात ही जानते हैं कि जब भी स्वच्छ भारत अभियान की बात आती है तो इंदोर का नाम आता ही आता है क्योंकि इंदोर ने स्वच्छता के समन में अपने एक विशेश पहचान बनाई है और इंदोर के नागरिक इसके अभिनंदन के अधिकारी भी है हमारे इंदोर कई वर्षों से स्वच्छ भारत रंकिंग में पहले नमबर पर बना हुआ है अब इंदोर के लोग स्वच्छ भारत के इस रंकिंग से संतोस्मा करके बैठना नहीं चाहते है वे आगे बढ़ना चाहते है कुछ नया करना चाहते हैं और उन्होंने क्या मन में ठान ली हैं उन्होंने वाटर प्लस सीटी बनाए रखने के लिए जी जान से जुटे हुए हैं वाटर प्लस सीटी यानी एशा सहर जहां बीना ट्रिट्मेंट के कोई भी सिवेच किसी सार्वजनिक जलसरोत में नहीं डाला जाता है यहां के नागरिकों ने खुद आगया कर अपनी नालियों को सिवर लाइन से जोड़ा है स्वच्छता अभियान भी चलाया है और इस विजह से सरस्वती और कान नदियों में गिरने वाला गंदा पानी भी काफी कम हुआ है और सुधार नजना रहा है आज जब हमारा देश आजादी का अमुर्त महुत सो बना रहा है तो हमें याद रखना है कि स्वच्छ भारत अभियान के संकल्प को हमें कभी भी मंद नहीं पढ़ने देना है हमारे देश में जितने ज़्यादा शहर वाटर प्लस सीटी होंगे उतना ही स्वच्छता भी बढ़ेगी हमारी नदिया भी साफ होगी और पानी बचाने की एक मान्मिय जिम्मेवारी निभाने के समस्कार भी होगे साथियों मेरे सामने एक उधारन बिहार के मधूबनी से आया है मधूबनी में डॉक्टर राजेंदर पुसाद करशी विश्व विद्याले और वहां के स्थानिय करशी विज्यान केंद्र ने मिल करके एक अच्छा प्रयास किया है इसका लाप किसानों को तो हो ही रहा है इससे स्वच्छ भारत अभ्यान को भी नई ताकत मिल रही है विश्व विद्याले की इस पहल का नाम है सुखेत मोडल सुखेत मोडल का मकसद है गावों में प्रदूशन को कम करना इस मोडल के तहट गाव के किसानों से गोबर और खेतों घरों से निकलने वाला अन्य कच्छा इखटा किया जाता है और बदले में गावों वालों को रसोई गैस सिलिंडर के लिए पैसे दिये जाते हैं जो कच्रा गावों से एकत्रिस होता है उसके निपतारे के लिए वर्मी कमपोस बनाने का भी काम किया जा रहा है यानि सुखित मोडेल के चार लाब तो सीधे सीधे नजर आते हैं एक तो गावों को प्रदुशन से मुक्ती दूसरा गावों को गंदगी से मुक्ती तीसरा गावों वालों को रसोई गैस सिलिंडर के लिए पैसे और चौथा गावों के किसानों को जैवी खात आप सोचिए इस तरह के प्रयास हमारे गाउं की शक्ति कितनी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं यही तो आत्मनिर भरता क्या विशह है मैं देश की प्रतेक पंचायद से कहूंगा कि ऐसा कुछ करने का वो भी अपने हाँ जरूर सोचे और साथियों जब हम एक लक्ष लेकर निकल परते हैं तो नतीजे का मिलना निश्चित होता है आप देखिए न हमारे तमिला रूम है शिवगंगा जिले की कांजी रंगाल पंचायद देखिए इस छोटी से पंचायद ने क्या किया यहां पर आपको वेश से वेल्ट का एक और मोडल देखने को मिलेगा यहां ग्राम पंचायद ने स्थानिये लोकों के साथ मिलकर कच्रे से बिजली बनाने का एक लोकल प्रोजेक्ट अपने गाउं में लगा दिया है पूरे गाउं से कच्रा इखटा होता है उससे बिजली बनती है और बचे हुए प्रोडक्स को किट नाशक के रुपे बेज भी दिया जाता है गाउं के इस पावर प्रांट की इक्षमता प्रती दिन दो टन कच्रे के निस्तरन की है इससे बनने वाली बिजली गाउं की स्ट्रिट लाइट्स और दूसरी जरूरतों में उप्योग हो रही है इससे पंचायत का पैसा तो बची रहा है वो पैसा दूसरे विकास के कामों में इस्तमाल किया जा रहा है अब मुझे बताईए तमिल नाडू के सिविगंगा जिले की एक छोटी सी पंचायत हम सभी देशवासों को कुछ करने की प्रेणा देती है कि नहीं देती है कमाल ही किया है उन्होंने